नमस्कार, मारू नाम आईयस पटल छे आना आईटी आई सर्केज महूं सुपरवाजार इस्ट्रक्टर तरीके फीटर टेड महूं फरत बजाओ छिल्ला 22 वर्ष्थी आई डिपार्टमेंट साथे मारू नातो छे तो मित्रो आजे आपने प्रिसीजन इस्ट्रूमेंट मा आउटसाइड माइक्रो मिटर वीशे सीखवानू छे ये पेला हूं तम ना कही दो कि तम्हें अत्यार सुधी वक्षोप मा ज्यारे पन तमारे कोई माप लेऊ आई त्यारे एक क्यालीपर लेता दा अना क्यालीपर सा लगाओ तो आएक दाइरेक प्रोसेस क्यावाई इंडाइरेक मेजरिंग करिया तो यहना बदले तम्हें गणिवारे हूं ता सिधे सिधू माप जावें यह कोई इस्ट्रूमेंट हो तो तो हम प्रिसीजन इस्ट्रूमेंट आपने आवाभ आवेजे वर्नियर क्यालीपर આસીનડ્યુતઓમિટર આકયે સ્તત્યરેકી ચરેગેડ્શંત સુદીની છું એટલે કે તમે 0.01 એમએમએmya સુદી inherit आ इंस्ट्रुमेंट वड़े माप लई शको छो अब मित्रों गणिवाद प्रिसीजन इस्ट्रुमेंट आँ तो मित्रों तम्हें थोड़ों पॉंड रसलो आजनु आ तम्हें लेशन बंशो एडला तमने एक क्वांसेप किलियर थे जैसे कि खरेकर प्रिसीजन इस्ट्रुमेंट इटला सहला से कि ना पूछो वाद तम्हें वाच्वा में पॉंड एक्क्यूरेसी रहा से तशा तम्हें जे वाच्शो ये साच्चाम साचूर ने अवे धारों के स्टील डूल तो स्टील डूल थी तम्हें केटलू माप लई सकता दा और ठाद श्टील डूल नी लिस्टकाउंट 0.5 mm छे तो अवे दाखला तक तम्हें कोई माप तमने आप कोई जोब तो ये जोब 25.4 जे तम्हें 25.4 नू माप छे यानूं तो तो मैं च्टिल नुल थी यह नहीं माप लिए स्टील नुल थी तामें 25.50 माप सो तो जे 0.10 नो जे गैप रहो एक गैप तमें कया इस्ट्ूमेंट थी माप लिए तो एक गैप दूर करवा माटे आएक यहू प्रिसिजन इस्ट्ूमेंट छे के आउटसाइड माँ जहनी एक पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो वन एम्म अर्थान एक एम्म ना स्वमा भाग जेतलू तम्हें माप मापी सगो तम्हें समझो के पॉइंट वन होए तो दस घणू थाईँ तो आथो पॉइंट जीरो वन चे तमनों भले मैथेमेटिक ओछू आवड़े तम्हूं यहू तम्हें यह संज़ो के एक सेट में 10 एटले 0.1 तो एक सेट म सो एटले 0.01 तो एनों मतल्ब यह हो के एक यह अम्म ना स्वमा भाग जेतलू माप मापवा मांतेनू आए एक इस्टूमेंट छे जैनने आउटसाइड माइक्रो मीटर क्यावामा आवे छे उने तेना वड़े बाहरना माप लई शकाई छे अवे तमना फीगर मा तमने ये आउटसाइड माइक्रोमीटर बताऊ जो एक दम फर्स्ट क्लास रिते माप वा माटे यहां सरस भागोना नाम तथा नाम निर्देशन एक दम छे तो सव प्रथम कोई पन प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट आपणे लई ये त्यारे त्याना सिध्धान्त उपर जो पड़े यानों सिध्धान्त कयो कया सिध्धान्त उपर एक कार्या करे चे तो माइक आउटसाइड माइक्रोमीटर नट अने बोल्ट अत्वा स्क्रू अने नट ना सिध्धान्त उपर कार्या करे चे हवे तमें समझो के एक नट ने बोल्ट न कपल करीं तमें आथमा लो नट न तमें फिक्स पकड़ी राखो अना बोल्ट न फेरव सो तो यहनी वर्तु राकार गती रेखित गती मा रुपान तर छा से तमें फक्त नट ने तमें आरिता पकड़ो के अम नट तमारे आगली ना टेरवा वड़े फीट पकड़ी राखवानी से अनना बोल्ट न फेरव दो एले बोल्ट आगल ञळ से यहला यहनो वर्तु राकार गती नए रेखित गती मा रुपान तर छा से तमें बोल्ट ना माथा न तमामें फेरवो यह अगल वच्छे कई गती मा आगल तो रेखित गती मा आगल वच्छे तो आज रिते नट न बोल्ट ना सिद्धन पर आ इंस्ट्रूमेंट कारिया करे शे वह सिद्धन केटलो इजी से तमें ज्यारे पर माइक्रो मीटर नो वाद करो तो नट बोल्ट न याद करव हवे तमन पीपीटी माज यह माइक्रो मीटर बताऊ चू यहना भागो ना नाम विशे आपड़े जोई लिए तो सव प्रधम एन्वील चे अवे जो एन्वील आउटसाइड माइक्रो मीटर मों बतावे ली चे यह एन्वील ए फ्रेम साथे जोडे ली चे तो फ्रेम शू बनावे ली चे अउटसाइड माईक्रो मिटर नी फ्रेम ए तमाम भागों ने जोइंट कर्वा माटे उप्योगी चे ढगला तर सफे हो क्रेम नी साथे एन्विल लगाहे तो एन्विल ए फिक्स टीप में एन्विल लगाहे तो एक माइड नुँपेस्ट लगाहे तो कार्बन स्टिल मत ही बनावेलू आडन करेलू एक मटेरियल नो पीस होए यहना कार्बाइड क्या हमाँ छे जंदली लेथ मशीन ना टूल उपर कार्बाइड नो पॉइंट लगाएलो होए तो यह कार्बाइड नी टीप्स लगाए यहना उपर घसारों तमें आज यह भाग साइज लखे लिए यहनी वच्चे ग्याप देखाए यहनी वच्चे जौब नाखी तमारे यहनी माप लेवा मां होए चे तो यह कार्बाइड नी टीप एन्वील पर अना स्पिंदल पर आगर तौप उपर राखे लिए यह जिती करीने यह मां घसारों उच्छों पड़े अब स्पिंडल तमें जो तो स्पिंडल कि ए फ्रेम फिट करें लिए पहलों तमें फ्रेम एक साइज लखे लिए आ माइक्रो मीटर केटली साइज नू से यह तमारे जो हो है तो फ्रेम खबर पड़ से फ्रेम नी नीचे ना भग मजे काड़ू बताई यहाम जो काउंट बताई जै 0.01 mm यहनों मतलब यह थायो के आ माइक्रो मीटर थी 0-25 mm सुधी नू मैट्रिक माज माप लए शकाए आ यहनी लिमीटेशन आईगी तमें आ माइक्रो मीटर अठ्थ्याविस एमेम नू माप लेवाज सो तो ना आव है कानके यहनी रेंज हो है यह एन्वील चे एन्वील क्रोमियम वालू स्टील मतलब क्रोम स्टील माथी बनाव है क्रोमियम एक एवी मेटल चे ए मेटलनों एवो गुंद्धर माचे के यहने काट लागतो नथी क्यारे पणे कालू थतू नथी शिल्वर कलर नू जे एन्वील बतायलू चे शिल्वर कलर नू द्रे वर्षो सुधियाना काई थतू नथी खुब मोगी दातू आवे जे तो ए क्रोम स्टील माथी एन्वील ने बनावा माँ आवे जे त्यार बाज आपने फ्रेम जोई अवे पच्छी जोई ए स्पिंडल तो स्पिंडल ने फ्रेम मा फिट करेली होई छे अवे स्पिंडल मा आटा पाड़ेला होई छे तो मित्रो जे स्पिंडल नो भाग देखातो नथी तमे आकुरुतिम जो जे स्पिंडल नो भाग देखातो नथी ए भाग फ्रेम मा फिट करेलो छे अन्वे फ्रेम नी अंदर पर श्पिंडल उपर आउट साइड थ्रेड पाड़े लाओ जे तो आँ थ्रेड नी पीच एक अखो राउंड थिंबल मार से त्यारे तो ए आउट साइड थ्रेड नावडे ए स्लीव में फिट करेलो जे यहना बाजुनों भाग स्लीव से जुओ तो स्लीव में पन आता आता हुए जे जारे थे बोल्ट में एक्स्टर्ना आता हुए तो स्लीव अना स्पिंडल यह ब्याएन नट आना बोल्ट तमे गणूं ख्याला हुए तो थिंबल छे एनी अंदर इंटर्ना आता हुए छे स्पिंडल में एक्स्टर्ना आता हुए छे अना स्पिंडल स्लीव मो फीट करेली होते हैं यह उसलिव इपने उपने ऊपर startup तर्समिन उसलिवने उसलिवने उपर बित उसलिवने भाग करे छहें पर्समिनराई जहते हैं तका श्रमियोंत्क हकने आहुआतो वा डगेन आ पिनाए ज़ुमाटत्त दाने वर उसलिवने होते हैं त्यार बाद थिम्बल तो थिम्बल ए स्लीव नी उपर ना भाग मा फिट करे ले थिम्बल स्लीव स्पिंडल बद्धिज वसू क्रोम श्टिल माथी बनावामा आवे छे यले मटेरियल विशे तमें जानो तो खाली यहनी फ्रेम छे ए फोर्ज डस्टील अत्वा मेलेबल यह बद्धा क्रोम श्टिल माथी बनावामा आवे छे तो अवे थिम्बल नी बाद करिया तो थिम्बल उपर ग्रेजुएशन करेलू छे जो फिगर मा जो थिम्बल ना गोडाय उपर ग्रेजुएशन करेलू जीरो थी ए दोस वीस त्रीस चाली पच्चास आईशी ते यह उपर पाड़ेलू छे तो स्लीव मा ग्रेजुएशन 0-356 तम्हें जो इसको न बाकी नू ग्रेजुएशन चे यह थिम्बल नी अंदर ना भाग मा छे यहनो मतलब के स्लीव ए स्ट्रील रूल चे उपर जे ग्रेजुएशन चे ए इस ट्रील रूल उपर तमारे जे प्रमाणे स्लीव उपर पाण ग्रेजुएशन करे ला होई छे तो स्लीव मा तम्हें जो सो के स्लीव उपर 0-5-5-10-10-15-15-20 एम टोटल एक सेंटीमीटर ना 10 भाग करे ला छे अन्दसम पाशा बीजा अड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ थिमबलल ना जो तो ग्रेजुएशन में तम दसक आउट साइड मों ऊपर ना भाग मों पत्चाश कापा पाडेला छे अन्ना अाकड़ा लखिला अब थिमबललना पाचल ना भाग मों नरलिंग करेलू आवेज तम्हे माइक्रोमीटर जो तो थिमबलना पाचल ना भाग मो नल्लिंग करे लू गुडाई मों नल्लिंग देखा शेया, यें नललिंग यहें पकडाै थो है तो मौनही बने तक पर आधी थो है, भारे बंच कर तो पाचल ना भाग मों रहें चेश टॉप चेश टॉप चेश टॉप तो ज्यारे पॉन आउटसाइड माइक्रोमीटर तमें माप लेशो त्यारे एंवील अना स्पिंडल नी वच्चेश दागी नो फिट करशो दागी नाना बरोबर स्पिंडल ने एंवील तच छाई एटले तमारे थिम्बल फेरावानू बंद करी अना रहाचेश टॉप फेरावामा उप्योग करो पड़े रहाचेश टॉप पन क्रोम स्टिल माथी बनाव मा आवे चे रहाचेश टॉप ना अंदर ना भाग मा जे छिल्ली गड़िये फाइन एज्जैस्टिंग माटे रहाचेश टॉप ने फेराव स्टारे कट जिवो अवाज आवे एटले तमारे रहाचेश टॉप फेरावानू बंद करूँ पड़े कारण के रहाचेश टॉप मां बट्रे स्थ्रेड इतला माटे ज राखवा मां बट् अब रहाचेश टॉप तमें फेराव स्टॉप कट जिवो अवाज आवे एनों मतला बंदर नों बट्रे स्थेर छटकी ग्यों वधारानू प्रेशर होई ये दूर थे जाए थिंबल ना नुक्षण ना था एना माटे रहाचेश टॉप होई बद्दाज कारीगर सर्खी का बस्तीत करवा पड़े याना पकड़वू के विरीते एक अगत्यों मुद्धों छे आए खास के दो के तमें कोई इंटर्यूम जसो अने सामेस जे तमारू इंटर्यूम लेवा कोई बैठा आसे फ्यक्तरीना मेनेजर शॉप फ्लोर माथ ही आईन टेकनिकल मानस बैठा आसे माइक्रो मितर जो अब रवनियर अब अद्धा साथाहनों ब्यादा आवस्तु तमें जो इत नहीं होई तमें बने अधने वाई ना आभी से थाहना द्याना आव ट्राच ने नहीं करें तो तुम ने क्या से चलो पे आम अउटसाइड माइक्रो मितर का उज अज़े इन आउट्साइड माइक्रो मीटर पकडवा माटे खास त्यान राखवानू कि आ पंजो से फ्रेम उपर आमावो जोई अना अंगुठो अने आगली थिम्बल उपर आभी जोई याद राखो आ समझो के आउट्साइड माइक्रो मीटर मारी अथेली मों मेली तो पंजो आरिता आ अना अंगुठो आरिता अंगुठो आना आगली तो आना अंगुठो पर आवा जोई थिम्बल पर आम त्राहा राखी ना फिरेम न आरिते पकड़ याज प्रमणे बीजा आजवडें जोब ले अन माँ पकड़ो आम पकड़ित पशि आंगली थिंद थिंबल तम्ये फिर जो लेदो आंगलीनी मुवमेंट जो आरीता तमें फिर वो इतले समझो के यह मानस न तरतच ख्यालाई जसे कि आ मानसे माइक्रोमीटर थी माप लिदेलू छे आ मानसे वक्षोप में क्या रहे पन माइक्रोमीटर नो उप्योग करेलों छे तमारा इंस्ट्रक्टर तमना माइ त्यारे तम्में यहना पकडवानी रीच छे एक खास तम्में पुष्चो तो तम्मन सरस्रीते समझाव से कांके माइक्रोमीटर रे पीसीजन इस्टूमेंट छे प्रीसीजन इस्टूमेंट जैम तेम उप्योग थाई ने बहुत मोगी वस्तवाई छे वर्क्षोप मां समझो तो तूल्रूम माथी गणिन आईटी आई मा तो अपड़े तूल्रूम माथी पन लाव पड़े इस्ट्रक्टर ना चार्ज मा ना पण होए तो आउटसाइड माइक्रोमीटर तम्में ज्यारे पन उप्योग मा लो त्यारे ना पकड़ू के वरी ते रोफ यूज ना थाए यूज ना पकड़ू के रिदे थिंबल ना फूल ताकात ना करवी आ बदी एम थी तमारे ध्यान राखवा जेगी लिव चे अनना ये संभाड ना कार्जी पन के वामा आवे चे हवे माईकरो मीटर ना भागो अपने विहस्तित रिदे जोया बरोबर के फ्रेम एंवील स्पिन्डल बरोबरके वी रिते छे एल कई रीते छे श्पिंदलनु शुकारिया छे यह तमें जो फ्रेम सी आकारनी ओए छे में तम दके ड्रॉप फोर्ज श्टील के मेलीबल कास्ट आर माती बना अमा हो चे यह पॉन तम दके मेलीबल कास्ट आर नी गुणुवत्ता तमें शमझावी फ्रेम परत यानी साहित दर् एटले एम्म पासर लख्यू जे एटले तम न ख्याला ही जाए कि आ माइक्रोमीटर मैट्रिक पद्धती वारुट छे आमाथी मैट्रिक मज तमे मापलाई सक्सो त्यार बाद एन्वील तो एन्वील माइक्रोमीटर नी फीक्स मेजरिंग फेस्ट छे ये पन तम न कईू कि त असार थावाना हजारो जोब माँ एन्वील गसारो पड़वानों एतले एन्वील ने उपर कारबाईड नू आवरण चड़ायों छे त्यार बाद तम न स्पिंडल वाईसे में जानायों के स्पिंडल क्रोम श्टिल के एलो श्टिल मती बनाव माँ आवे छे अवे खेलों टिल के एक स्पिंडल अनंवील भेखा थाई है इन्वील सामें मेजरेंग फेस के एलो तो ए मेजरेंग फेस के काम करें फिंड आना विजों चेडों ऑप्डेल लो टे ए ठ्रेड मीके नजम दिश्टि आगा पाजर थाई है अन्वार्ट साइड वाड़आ ब रूपर जे रीते ग्रेजूेसन करे लुँँछे पर जे बारी तेन अब प्लेश रहा है क्रोम स्टिल में बनावा माँए स्लीव नू बीजु नाम बैरल छे हवे एक वस्तु में तम तक क्या वानी रही गई के स्पिंदल नी लौकनट तो तमें फिगर मा जो लौकनट आपेली छे लौकनट काडा कलर नी माइक्रोमिटर नी फ्रेम उपर लगावे ली छे बराबर ध्यान्ती जो हवे आ लौकनट नी जरूर शू पड़े तो लौकनट देले कोई पन वस्तु लौक करी यान लौकनट क्य तो ज्यारे पन माईक्रोमिटर है तमें ज detective ना माप मएप या पत्सी तमारे रिडिंग द्होवा माठт कंट लौकंट का लो राउंड बार्ट नो जोब जी बना लो तैयार करें लो जोब से याना थमारे मापवू से तो माप सो ये वक्ते तमें दूर थी एटलू बदू तमें ध्यान नहीं कैंद रीद करी सको बरोबर स्पिंडल अन्य एन्विल याना डायमेटर उपर बरोबर टच थाए थिंब लोक थाई जैसे तो आ लोक करी पछी दिमें माइक्रोमीटर बार कार सो तो लोक नट ना काराणे त्यानू जे थिंबल के र्याचेश तो फरी जसे ने थिंबल लोक नट न लोक करी दे से तमें हम जो के स्थ्लीव आ स्पिंडल ये आगाव पाचर जरापन मुव्मेंट कर आउटसाइड माईक्रोमीटर माँ लोक नत नो बदीज वकत उप्योक नथी करता है अपड़े अपड़ा आथमा जो अब राखी अना ज्यारे पॉन माप मां प्ये त्यारे लोक नत नी जरू पड़ती नथी परंतु मसीन माँथी चालू मसीन मसीन बन करी यह भी पोजीश तो तमें यहाँ दाँके दागीन से चाहिए लाइन माइक्रोमीटर था तुम्हें आइआ बता हो तुम्हें सुप्राइजर प्रूब्वरु तमें माइक्रोमीटर राखी locknut लगाही है टागल 151 थसे ने तम्हें बताई सको साइप आज जे दागीन ओत्यार चड़ावेलो छे मसीन उपर यहानू डाइमेंशन आटलू छे तो आ रीते भागोना नाम तम्हें फीगर मा जोई सको छो परो स्लीव बेरल त्यार बाद थिमबल वीशे पन आपड़े जोईू के थिमबल जे छे यहना उ सर्खम परस्म सर्खा 50 कापा पाड़ेला होई छे त्यार बाद तम्हें रेचे श्ट्वाप वीशे पन एकदम डीटेल मा जाई अने बतायों के स्पिंदल ना पाछल ना भाग मा रेचे श्ट्वाप आवेलोई छे मेजरिंग सर्फेस वाच्ची एक दार्युद दबाण म पिलावा माते रेचे श्ट्वाप नोपियो एक सर्खु दबाणावे यहना मड़ अन्तेमा बत्रेस ठेड होई छे कारण के वद्धू दबाण आवे तो बत्रेस ठेड स्लीप ठेई जाए बत्रेस ठेड बत्रेस रेट बत्रेस अटले पक्सीनी पांख के इत्रासी होई ज अख्षु इस्ट्रूमेंट तमें जोईू एम तमोंने भागोना नाम भागोना नामनों मतेरियल कया भागोना नाम केविरी ते काम करें यह आख्षु कंस्ट्रक्चन और रचना वीशे जारों के कोई पूछे तो तमारे पहलू तो माइक्रोमीटर नी आख्षी आकुरूती दूरी पड़े यहना भागोना तमाम बद्धाज नाम लखवा पड़े पच्छी दरेक दरेक एक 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 भागना लई अन्यानों वर्ण करूँ आटलू करूँ यह नाम करूँ क्या नामी नेशन करूँ करूँ वांकनो सवाल हो तो आरे खाली नाम तमे लखी खड़ो। यह न लागाला है तो यहनु बागोना नाम नू पण वर्ण अवे चुस्ट्रक्शन नर रत्चना तो आ खूँ भागोना नाम ने भुदू तमे बस्या यह नी रत्ना अपकर कुस्ट्रक्शन के एक तो यहम क्या आउटसाइड माइक्रोमीटर माँ सी आकानी फ्रेम होई छे, त्याना डाबी बाजुना भाग मां एन्विल फिट करेली होई छे, एन्विल ए फिक्स होई छे, यहना उपरना पॉइंट उपर आगल ना भाग मां कारबाईड नी टीप्स लगाएली छे, जेथी करीन त्याने गसारों, उचो पड़े, अत्वा ना पड़ पड़े, त्यार बाद तमें जो एतो जमनी बाजु स्पिंडल होई छे, स्पिंडल आगल पाचर थाई सके छे, स्पिंडल उपर आटा पाडे लाओ होई छे, यह आटा आउटसाइड ना आटा होई छे, आटा नी पीच जेतल बलनों फेर वो त्यारे एतलों यह पीचनी वच्चे नू जेतलों अंतर होई एतली स्पिंडल आगर खसे छे, तो स्पिंडल स्पिंडल ना स्लीव मों फिट करे लिए छे, स्लीव पाण क्रोम स्टिल मती बनावी लिए छे, और स्लीव मों पाण इंटर्नल थ्रेड पाडे लाओ जे श्पिंडल ने अनुरूप होए छे मतलब के श्पिंडल अने स्लीव नट बुल्ट नी जेम फिट करे लाओ छे स्लीव नी उपर थिंबल फिट करे लुए छे अवे थिंबल उपर पाजु ग्रेजुएशन करे लाओ छे तमने अम्दर चे का तो बहुं लाभी तम निसली पाज्ट करे लुए छे जे थी करिने ग्रीपिङ शारी रिते पकड़ी सकाई त्यार बाढ यानि पाजल बाग मा रयचेश्टअ पहए चे रेचेश स्वे चे और, वही श रिचनुर्केण करे लुए चे ते बोल न म पलडुरं वरुलटु अिसरी जी र्याचे र्याचे स्टॉप फेरवां कि आता पड़ेला dud से और यहां तौनल भकेल कि आतुरे धार कि एकाने सेंदाथ आउटसाइड माइक्रोमीटर नो शिद्धान रचना अनक कारिया यहना भागो ना बद्धा भागो केविरी ते कारिया करे यह जो हवे आपने यहनी एक्यूरेसी लिस्काउंट यह बदूद जुई है आगल जो हो तमें स्लाइड माँ लिस्काउंट लिस्काउंट एटले लगुतम माप शक्ती कोईपन साधन तमारे ऊप्योक करो होते तो अच्छा से में माप लेवान हुआ तो तम्हें स्टिलूल दिन आउटसाइड क्याली परती लई सक्षों यहां कहें आनी जरू पड़ से नहीं परन्तु प्रिसीजन काम हुआ समझो के ओटो मोबाइल ना पार्ट तम्हें जोओ शो यहां पिस्टन सिलिंडर आवे तो पिस्टन नूँ आउटसाइड माप च्यारे लेवान हुआ त्यारे एम्म मन आचाले पिस्टन अना सिलिंडर माथाना वार्ड जेटली गेप हो हुआ तो पौन यहां खामी के हुआ यहां एंजीन बनाऊ पड़ से यहुकारीगार तम नशिभा आवा त्यावा थक्यारे प्रिसीजन माप लेवाना होई त्यारे साधननी लिस्टकाउंट नी तम न खभर पड़ी जोंगे अटलू प्रिसिजन माप लेवानु तो आ साधन नी लिसकाउंट केवी दिते होए तो ओच्छामा ओच्छू माप लेवानी शक्ति ने लगुतम माप शक्ति क्यावामा आवे छे अथवा इस्ट्रूमेंट नी आउटसाइड माइक्रोमेटर थी वदारे वदारे केटली चौ प्रिस्ट्रूमेटते अपडतल tomar इ çalış या कारियर चालू तो तो आसाधन नी लगेली चे साधन ऊपर लखेलू जे बूग्समा बक्साइट माइक्षाय थी माप लेवान शक्ति तो आउटसाइड माईक्रोमेटर नी लिसकाउंट किविरीते काडवी आनने किविरीते यहनी गणत्री के आपड़े कई दिदू के 0.01 mm आउट साइड माइक्रो मीटर नी तम्हें प्रैक्टिकल कारिय कर शो त्यारे लिस्काउंट काड़वानी जरूट नधी पड़ती त्यारे तो तम्हें लखेली चे साधन उपर लखेल उचे बोक्स में साधन चे मुझे साधन नी फ पारिन मुखेले माइक्रो मीटर नू लिस्काउंट एटले माइक्रो मीटर वड़े लई शकातू नानामा नानुमाप जे मेट्रीक और ब्रीटिश पद्धतिमों अलग अलग होचे आ पद्धतिमां माइक्रो मीटर नी स्लीव पर कूल 25 ना 25 भाग पड़वामाँ आवे च जारे थिंबल पर कूल कापा पचास कापा माँ थिंबल नो एक आटो फेरवता त्यना कूल 50 कापा फड़े लिस्काउंट बराबर श्टिव पर नानामा नाना कापा नुमुल्य भाग या थिंबल ना कूल कापा नी संक्या होग तम्हें जो समझो के तम्हें में प्यलूच गयूं कि आउटसाइड माइक्रोमीटर नी स्लीव पोर स्टील रूल नी जैम ग्रेजुएशन करेलू शे तो 25 एमेम ना 25 कापा पाड़ेला शे आ माइक्रोमीटर 0 थी 25 नू छे एटले 25 मूतम नको शुँ कि 0 थी 25 कापा पाड़ेला शे आ 0 थी 25 कापा नी वच्चेना भाग म फरी थी एक कापो पाड़ेला टोटल पच्चास कापा थी क्या हवे 25 एमेम मं पच्चास कापा थी एक कापा नू मुल्य और दो एमेम थोई 1 बाई 2 एमेम यहना आपड़े पूणांक मा लेखे तो 0.5 एमेम रेड कलर थी बतायू यह जो हो तमे तो आ थाई क्यू एक थीमबल जो हो तमे एरो मार्क करीन बता थीमबल उपर गोड़ाई मं पच्चास कापा थी स्लीव तो तम नहम जाई दिदू के स्लीव ए स्टील रूल नी जियाम थीमबल नी अंदरना भाग मा थे एना स्लीव क्या वाए तो ए स्लीव उपर 25 खापा थे तरेक 25 कापा नी व बच्चे नुँ अंतर 0.5 mm थरू त्यार बदवा थिम्बल नी वाद क्या थिम्बल उपर गोड़ाई मस है जो 0 10 आम कहीं पाचा दिन 9 mm तो थिम्बल उपर टोटल 50 कापा कापा मा अवेला छे तो वे लिस्काउंट नू एक सुत्र छे के स्लीव पर ना नाना मा नाना कापान मुल्य भाग थिम्बल ना कूल कापानी संख्या अवे चलीव पर नाना मा नाना कापानू मुल्य महतम न कयू क्या पत्चीश ना विजा पचास भाग करे यह जीरो पॉइंट पाचे में थिम्बल पर कूल पचास भाग करे लाजी यह तो वन्चाइच छे साधन उपर थी बन चाहिए तो 0.5 भाग्या 50 आ भागाकार सादो भागाकार छे हम तो 5 मां छठ्था दुरुन्ना छोकरा होना है हवे 0.5 भाग्या 50 यान तमारे भागाकार करोईले 0.01 mm आवे यह वो तो प्रश्ण नाच करता है कि 0.5 भाग्या 50 बाराबार 0.01 mm के विदिते आयू तो यह तो स्वाभागी कत छे तो माइक्रोमीटर ना मैट्रिक पद्धति मां लिस्काउन 0.01 mm थाई हवे घणी वार अजू ब्रिटीश नू अजू घणी जग्या चाले घणी जग्या यह वो छे के ब्रिटीश पद्धति मां पन मापलेवा है जूना कारीगरों जी अत्यार है लगबग 50 वर्शनी आजुबाजुना कारीगरों जी काम करे जे वेलपर माथी कारीगर बने ला गणी कंपनी मां ब्रिटीश पद्धति में लेता हुए तो तम्हे कोई जग्या अपरेंटीश तरीके ग्या अवे कारीगर ब्रिटीश मां माइक्रो मीटर वा पड़ तो तम्हें हम क्या आतो साधन जोई ब्याली वाद जोईू कांके यानू ग्रेजुएशन अत्तम नहीं ब्रिटीश पद्धति में जंडली कसु पूचातू लदी यहना जानवू जरूरी से तो ब्रिटीश पद्धति में लिसकांट के विरिते आवे यह जो आकरूति में में स्लाइड बनाए जोएलो जरा भृटिश पर्व अर्ण पत्दरिंद्धी मां मायक्रो मीट्र ने स्लीव पर 25 चापा तो जबाने स्लीव पर 25 चापा पर आँजले पर 10 सखाब करेला आद धर एकपा ना सखाब चार भाग से यहनो मतलब यह थयो के एक इंच नी उपर 40 सर्खा कापा पाड़ेला छे हवे एक इंच लंबाई हो है यहमा 40 कापा पाड़े हो है तो दरेक कापानू मुल्य केटलू थाए एक छेदमा 40 इंच थाई हवे एक छेदमा 40 हो यहना पूणां तमे करो तो 0.025 इंच थाई सिधित गणतरी फरिशी समझो के स्लीव पर एक इंच मा प्रथम 10 सर्खा भाग पड़वा मा आवे चे आद दरेक का सर्खा 4 भाग करवा मा आवे चे एक गेप लिए यह मत 4 कापा एवे रिते 10 सर्खा भाग मा 40 कापा टोटल थाशे हवे स्लीव पर नाना मा नाना कापा नू मुल्य एक छेदमा 40 इंच थाई यहनों मतलब यह थाई के स्लीव पर एक कापा नू मुल्य 0.025 इंच थाई भ़ी जा रहे थिंबल पर कूल 25 कापा पाट जो मेट्रिक में थिंबल पर में कई तुआ यह मं 20 कापा पाडेला जै जा रहे ब्रिटिश में 0-25 नू माइकरूमीटर हो और ब्रिटिश में 25 कापा पाडेला ओएछे थिम्बल नो एक आटो अखो फेरवे त्यारे स्पिंडल एक छेद मत चाली इनो मतलब के 0.025 इच जेटलू आगर वदे हवे लिस्काउंट नो सुत्र स्लीव परना नाना मा नाना कापानू मुल्य भागया थिम्बल परना कूल कापानी संख्या हवे 0.025 ये तमें क्या दिली दू तो 40 सर्खा भाग कर आते हमार एक छेद मत 40 याना बराबर थाओ 0.25 अनो 25 ग्या दिली दू तो थिम्बल पर 25 सर्खा भाग पाड़ेला चे साधन उपर दिली दू ब्रिटीश माइक्रो मीटर नू जे साधन जे याना जोईन खबर पड़ी क्या आना उपर 25 कापा बाड़ेला तो 25 0.025 भागया 25 तमें कर सो ये तले 0.001 इंच थसे एनो मतला बे थायो के ब्रिटीश पद्धाती मा आउटसाइड माइक्रो मीटर न इंच लखवो एक दम जरूरी से स्लाइड मा छेल ले जो 0.001 इंच नो मार्को लखवो जरूरी है खाली जिग्या पूशाए कि ब्रिटीश पद्धाती मा आउट माइक्रो मीटर नी लिसकाउंट खाली जिग्या छे तो तमारे इंच ना लखिवे तो मार्क नाम रहे परन 0.001 करवा अना इंच तो लखेलू जाजे पन ना लखेलू आए तो इंच नू निशान करवू पड़े अजा मैट्रिक पद्धाती मा आउटसाइड माइक्रो मीटर नी लिसकाउंट 0.01 एम एम ब्रिटीश पद्धाती मा आउटसाइड माइक्रो मीटर नी लिसकाउंट 0. तो आप बनने रिते तमने लिस्काउंट के वी रिते काडवी यह कई दिदू फक्त तमारे सुत्र ज्याद राखवानू के स्लीव परना एक कापा नू मुल्य भाग्या थिम्बल परना कापा स्लीव परना एक कापा नू मुल्य जीरो पोइंट पांच और दो एमेम जमके ऑग्या जीरो पॉइंट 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 जुरव वं और एक कापा नू मुल्य तो मुल्य एक कापा 26μण तो एक छेदम चालीस भाग्या एक छेदम चालीस न आपड़े पूणाग में कदे 0.025 थासे अनो भाग्या थिंबल पर कुल कापा नी शेंगे अवे एक वस्तु याद राखवा नहीं कि आउटसाइड माइक्रूमा ब्रिटीश माँ थिंबल पर 25 कापा आपेला होए छे अन मैक्सिममम लिमित आपना खबर होई जो है तो ओछा मोच्छू माप तो आपड़े जो है लिदू ब्रिटीश पद्धाती माँ 0.001 इंच ना मैट्रिक पद्धाती माँ 0.01 mm ये ओछा मोच्वा तो वदूम वदू माप केटलू माइक तो तमारे स्लाइड माए माइक्रूम मेट्रिक आउट्साइड माइक्रूमीटर 0 थी 25 थी 50 mm नुए 50 थी 35 mm थी 100 mm, 100 थी 125 mm, 125 थी 1500 mm, विगेरे रेंज माँ माइक्रूमीटर मड़े जे, हवे 0 थी 25 माइक्रूमीटर होई, त्यारे तमें एन्वील अन स्पिंडल भेगी करो, ये समझो के 0 थी जू, पन खोलो ये ज रेंज एटले पूरी थाईगे, त्यार बद तमें बीजू माइक्रूमीटर 25 थी 50, तो 25 सुधी नुँ माप तो ये आवेलू चेटला धारों के तमारे 28 mm नो जोब मापो हो है, तमनो कोई तमारा इंस्ट्रक्टर 0 थी 25 माइक्रूमीटर थी तरत तमार क्या वारू, क्या 0 पत्चि नुँ छाइब छे, मारे 28 5 मापो, तो 25 नुँ आपू, आउउ तमें क्यारे कई सक्सों, वक्षोप माँ तमें क्यारे बूली सक्सों, ज्यारे पॉन तमें क्लास्रूम भनें Savior सतों, क्लास्रूम मा तमें आउटसाइड माइक्रो मीटर भने आसो, तो तमें लई सकाई आने रेंज जीरो नी प्रियोर्थी 25 में चे मारे 25 थी 50 माइक्रोमीटर जो से यह दिते 110 मापवानु होए तो तमारे तर्तज क्यानू कोई स्वाथी 125 नी रेंज नो माइक्रोमीटर हाब हावे तमें एक वस्तु खास द्यान आवो जे चो आपड़ी मा क्या सिले बसमन थी परन्तु वद्धू में वद्धू माइक्रोमीटर पांच मीटर मोटू माइक्रोमीटर होए तमना नवई लाग से मानस नी उचाई जेटलो ज यहाँ जात्या जोई नावेलो इंगोट मुट्टा मुट्टा इंगोटों डीफेंस नी कमपनी जे ओए अथियारो बना टेंक न ये बदू बनावे मुट्टु मुट्टु अनो तोपो बनावे मिसाईलों बनावे परोवा रोकेटों बनावे तो यहना जेंगोट आवे अंदर इंगोट आवे शाफ्टिंग आवे स्लीवों आवे यहां तो यहनु पर डाइमेंशन तो आरिताद लेव पड़े नानो दागी नों बनाव यहां एक्कुरेसी राखो अनों मुट्तों समझों के पांच मीटर डायमीटर नों दागी नों बनाव तो यहां 0.001 यह सीत्म कारिकर बेहसे अनों जे मसीन उपर यह दागी नों थतु ओए त्यां यह कारीगर अनों आउटसाइड माइक्रो मिटर बधू क्रेंथी तियां लए जाए पसी क्रेंथी यहना पर्फेक्ट यहना क्रेंव और पाचावर उपर नीचे बद्धी दिशामा यह गति क दिवाए क्रेंथी तो क्रेंथी यह माइक्रो मिटर ने इंगोट उपर लगाव माँ आवे जें नानों तम्हें रोड माप वो एवरी ते मुट्टा दागी ना उपर आउटसाइड माइक्रो मिटर लगाव माँ आवे अनों यह रवाच्चे स्टोप हो है पसु यहनू रह कंपणी मान वाखरी को डिफेंस नी कंपणी मान वाकरी कर शो अमेरीका जे नासा मा तम्हें ना वाकरी करवा ज़ा तो तो यह तमें यह माइक्रो मिटर जो खो तो यह दागीनों माप पनों यह आश्रे तमना खबर होई जुए तो मैं लाग हुआ तीलव रूल थी तमारा मापि ले ले ओ पड़े क्या जी रेंश पाइट अंच कि आ त्यारे बारीज, शोड़ीज, शोड़ीज, वीसीज, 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 थोड़ी रेंज बढ़लाई, आम जुदी जुदी रेंज ना माइक्रो मीटर बजार मों अवेलिबल होए, तमारे केटला इचनु मापलीवानुशे, ये प्रमाने तमारे एनक्यावू आना होए, कांतो ये बोल-बोल बोग करतो होए, तो आनक्यावाई लिमीटेशन, ये तालीमारती नी खामी, ये जरीदे इस्ट्रूमेंट मों पण कोई खामी आए, अवे तमने इम लागये के इस्ट्रूमेंट छे मापनू साधन चे तो है खामी होए, हाँ, खामी होए, वर्षो थी वपरातू साधन होए, तो ये नी टीप्स होए, दारोके एन्वील अना स्पिंडल, वच्चे ग्याप पड़ी होए, अत्वा ये साधन बगडियू, बराबर काम नथी पड़ू, तो फरीदियान रिपेरिंग करवा मोखलीू, तो रिपेरिंग करिंग जारे आ ना था आए, तो ये ना जीरो एरर क्यावा है, जीरो एरर, अफे गणिवार परिक्साम पूशाए, आउटसाइड माइक्रो मीटर नी जीरो एरर एकले शूँ, तो छोकराओ जवाब क्यों लखे जे, ये तमना जरा समझाए जो, छोकराओ ये लखे, कि जीरो एरर एकले, जीरो एरो, जरापन एरर ना होए, येने जीरो एरर क्या आवाए , आओ जस्वाब चोकराओ नूए, विध्यायै लाओ, जवाब आओ, 0, alelar, एक ये एक वस्तु छे, के 0 थिंबल परनो अने, सलीव परनी, डेटम है बे पर्फेक्ट मेच ना थातु ओ, जीरो उपर दोए अथ्वाँ नीचे रैतो होई तो यह जीरो एरर क्य वाए जो फिगर मा तम बताई। ञचे एंविल, स्पिंदल अन डेटम लाइन आ त्रोने वस्तु फिगर मा बताई ली जे ठिमबल बताई ली जे तम इजो डेटम लाइन अन थिमबल जीरो आप यह वस्तु जो एरो मारेल जीरो-उपर-ईयरो ज है One day-term-line उपर-ईयरो ज्या जीरो-जीरो-च्पछ ठाई जे यह नो मतलब किया No- з wherein आमंहां 0 हे नंती फिगर म वा अब प्रिगर मुटी करी बतावी ली जए अनना लाल कलर ह Надо नु निशान महाल्वरीनultur जो यह जिरो-जिरो-बनने मतलब डेटम लाइन अनो थिम्बल पर नी जे आंकन छे ये बनने मेच थाई छे ये ले डेटम लाइन साथे जीरो परफेक्ट मेच थातो हो है तो नो जीरो एरर केवाए तो येलो फरिदिप फिगर मा जैरे स्पिंदल अने एल्विल ने मेच करवा मा आवे छे त्यारे मेच न थाई येने जीरो एरर केवाए जीरो जीरो मेच थाई येने जीरो एरर ना क्या आवाए आ एरर माइक्रो मीटर ना वारम वार वप्राश्णे काराणे आई सके छे थिम्बल नो जीरो डेटम लाइन करता थोड़ो उपर के नीचे रहे तेने जीरो एरर क्या हमाए ते .com पॉजेटिव एरर नू तमना समझाओ ज्या रे अन्वील ने मेंच करवा हमा आवे चे त्यारे डिटम लाइन आने थिम्बल ना 0 डिटम लाइन करता नीचे रहे बताः तीम लाईन में नों सिरो नहीं इम इम तो आपणाई नहीं नहीं है यह थिमभल उपर कापा पादे में नहीं सखाए सरखाएया कापा से चाहााी की लूट तु one के लाल कलर नी टीकक मार्क करेए यह फिगरमा जो थोड़ू नीचे रही जाए जे झीरोडेटम लाइन करता नीचे रही जाए जी ती थी थोड़ू रीडिंग पेले थीस वधारे बन्चा आँगे माइक्रो मीटर मा तमें रीडिंग मांच्यों, त्यार प्यालेथीत थोड़ु वाखना, आने पौजेटिव एरर क्या होखा मा आवे छे आ एररने फाईनल रीडिंग माथी बाद करवी पडए छे ्त क्यारे जो डेटम लाइन आगर जीरो आई इन उपर जतो रहे फित थे यू वदारे पीट करना क्यों यह रिशाधन परे जेती थोड़ू रीडिंग पहले थी तो उच्छु वन चासे आने नेगेटीव एरर क्या है आ एर नो फाइलर रीडिंग मा शरवालाव करो त्यारे शाचु रीडिन आवे नेगेटीव एरर ती हारा पहले पहले टमारे उमेरू पड़े प्वजेटीव एरर मा रीडिंग मा थी तमारे बाध करो पड़े मा फिगर ठें यह मा तमें बराबर जो एक डकापा वा चारेक कापावा आगल जतू रहुशे तो आना नेगेटिव है हवे तम्हें ज्यारे रीडिंग लेशो त्यारे रीडिंग लिधा पसी आ चार कापा यहम तमारे चार कापानु मुल्य गणत्री करी अने यहम उम्बेरू पड़े हवे रीडिंग लेवानी रीथ तो रीडिंग तम्हें माइक्रो मीटर में केवी रीथी लेशो तो सव प्रतम तमारों सव प्रतम तमारों दागीनों से यहन तम्हें ज्वाब उपर राक्षो त्यार बाज यह जे माप आई हुओ यह मो तमारे उपर ना जे थिम्बल पर ना जे वापा करवाने तो 45 गूण्या 0.01 करवानू एटले 0.45 थाई जसे एटले धारों के 25 माप ली तो 25 पॉइंट पिस्तालीस थाई थाई तिम्बल पर ना कोई पन कापाने 0.01 एटले के यहनी लिस्काउंट वड़े गूणी अने तम्यारे जे में स्केल उपर थी माप एटले के सी स्लीव उपर तीयार बात Digital Micrometer, Digital Micrometer आ एटले मिचल के अधेने तेक्नोलोजी थी आविले यहना ठी तम्यें धुददु तम्यट्धिंधी तम्यले और ने तम्येमा ने लिवान थी बीचाऊंट इफाईंटु पलों मेफें बद्धू पड़ियो एन भेगू माइक्रो मीटर आपड़े ना मुखाए ये प्रीसी जन इस्टूमेंट चे यानी कार्जी लेवी पड़े बॉक्स मो पात्री चाली हजार नू साधन होए और याना तम्हें गम्में मुखो तो ये खुटू पड़े येला तम्हें येन बॉ ये बॉक्स bathing ए खैक नहीं ये के पॉजेटिव के पॉजिटीव कई ए ड्याब वातार शाहा हो है तो 나쁜ेटिव बात करने बौर बाहें नेंगेंडड़ेंग में तो उमेरू पड़े आपन तमारे जोव पड़े त्यार बाद बीजी वस्तु कहिए तो माइक्रो मीटर ना रेचेस्ट अपनो खास उपयोग करो जो ये थिंबल थी फूल प्रेसर करवानु ने छेली गडिये रेचेस्ट अपका फेरी अने माइक्रो मीटर ने फीट करो पड तो आरी ता आउटसाइड माइक्रो मीटर नो कोई पड़ कोंशेब तमारे क्या ये पड़े ज़रा पड़े नहीं रहो हो है ये ऊँँ सम्झूजुजू सरस्री ते तमे हवे पची जोब बनाओ तेरे आउटसाइड माइक्रो मीटर नो उप्योप करी जोब बनाओ सो तमना परफेक्ट आउटसाइड साइड माईक्रोमीटर भार साधोल पर्फेक्ट अनुट रिडिंग लिता अवर से अने यहना तमाम पुछाता प्रश्णों पर तमना आवरी जिसे आउटसाइड माईक्रोमीटर जंदल नीज गाली गिया पुछाती हुए कॉप्ट्यूप्स है के मैत्रिक पद्धति ना आउटसाइड माइक्रोमीटर नी लीस काउंट तो के 0.001 mm आना इच मों पुष्या 0.00 0000 करवाना है मा आना वन इच त्यार बाद युँ पुष्या के रैचे स्टॉप मों खाला केवा प्रकारना थ्रेड पाड़े ला है तो आउटसाइड माइक्रोमीटर काया सिद्धान पर कारिया करे तो आपने नट बोल्टा था स्कुरू ओना नट नो सिद्धान पर कारिया करे चे तो मने यम छे के अवे आपने लेशन पूरू कर्शू और तम्में सरस्रीते समझी सक्या वाशू यही आसा-सा थे जै भारात जै गुर्वी गुज्रात नमस्कार अस्तुर।